अगले खबर आ रहे हैं बुरहानपुर से जहां राहूल गांडी की भारत जोडोयात्रा मध्ध प्रदेश में है 52 साल की राहूल रोज 22 से 24 किलोमीटर चलते हैं उनके साथ 75 साल का एक जबान भी रोज कंधे से कंधा मिला कर चलता है ना सिर्फ चलता है बलकि उन सभी एक्टिविटी में पार्सिपेट भी करता है जो राहूल करते हैं ये सक्स है भारत जोडोयात्रा के सयोजग दिगविजय सिंग दरसल हाली में कॉंग्रेस की सीनियर लीडर जैराम रमीस ने दिगविजय सिंग को राहूल कांधी के बाद भारत जोडोयात्रा का सबसे युवायात्री बताया था जिसके बाद उन से 75 किलो मीटर की ओम्र में युवायों को चुनोत देने वाली एनरजी का राज पूछा तो वे शिर परचित अंदाज में बोले पहले सवारुपय का प्रसाथ चढ़ाओ गुरु बनाओ फिर जवाब मिलेगा हमने लाग कोशिश की लेकिन हर बार दिग विजय कोई शर्थ रख देते कोल मिला कर जवाब नहीं मिला आपको बता दे कि दिग विजय की पतनी अमरिता सिंग की ओर से रुख किया दिगई राजा जितने कठीन है आमरिता उतनी ही सरल है उन्होंने तुरंत जवाब दे दिया आमरिता नहीं कहार राजा साहग केवल एक टाइम अने खाते हैं सुबै फल लेते हैं साम को खाना नहीं खाते यही वो डाइट प्लान है जिससे वे फिट और उर्जा से लबरेज हैं अम्रिता ने बताया कि वो उनसे 50 गुना ज्यादा अनुसासित हैं वे हमेशा उनसे पहले सोकर उठते हैं नियमित योग और प्राणायाम करते हैं जिना पूजा किये अन्ने का एक दाना ग्रहन नहीं करते हैं यही अनुसासन और व्यायाम उन्हें फिट रखता हैं इसी से उन्हें ताकत मिलती हैं अम्रिता ने बताया कि उनका काम पत्नी के रूप में उन्हें मानसिक संबल देना है वे अपनी तरब से भरपूर कोशिश करती हैं कि घर में सब कुछ अच्छा महाल मिले वे अपने खाने से कम विल पावर से ज़्यादा चलते हैं भारत जोड़ो यात्रा के दोरान दिगविजय की एक और खुबी उनके पुराने साथी पूर्विकेंद्री मंत्री जैराम रमेज ने बताई जैराम ने बताया कि कैम्प में सबसे पहले दिगविजय ही जगते हैं वो नियमित योगा करते हैं वो नियमित ध्यान प्राणायाम के साथ-साथ पूझा करते हैं आधे गंटे से एक गंटे तक और बिना पूजा किए वो कभी अन आज तक अपने मंहें नहीं डालते हैं तो मुझे लगता है कि शायद यही अनुशाशन और यही जो व्यायाम है इससे वो अपने आपको फिट रखते हैं.